27 जून पुण्य-तिथि कर्तव्य कठोर दादाराव परमार्थ के बारे में आज हम बात करेंगे। बात एक अगस्त 1920 की है। लोकमान्य तिलक के देहांत के कारण पूरा देश शोक में डूबा था। संघ संस्थापक डॉक्टर हेडगेवार किसी कार्य से घर से निकले। उन्होंने देखा कुछ लड़के सड़क पर गेंद खेल रहे हैं। डॉक्टर जी क्रोध में उबल पड़े। तिलक जी जैसे महान नेता का देहांत हो गया और तुम्हें खेल सूझ रहा है। सब बच्चे सहम गए। इन्हीं में एक थे गोविन्द सीताराम परमार्थ, जो आगे चलकर दादाराव परमार्थ के नाम से प्रसिद्ध हुए। दादाराव का जन्म नागपुर के इतवारी मोहल्ले में 1904 में हुआ था। इनके पिता डाक विभाग में काम करते थे। केवल चार वर्ष की अवस्था में इनकी माँ का देहांत हो गया। पिताजी ने दूसरा विवाह कर लिया। इस कारण से दादाराव को माँ के प्यार के बदले सौतेली माँ की उपेक्षा ही अधिक मिली। मैट्रिक में पढ़ते समय इनका संपर्क क्रान्तिकारियों से हो गया। साइमन कमीशन के विरुद्ध आंदोलन के समय पुलिस इन्हें पकड़ने आई, पर ये फरार हो गए। पिताजी ने इन्हें परीक्षा देने के लिए पंजाब भेजा, पर परीक्षा पुस्तिका इन्होंने अंग्रेजों की आलोचना से भर दी। ऐसे में परिणाम क्या होना था, यह तो स्पष्ट है। दादाराव का संबंध भगत सिंह तथा राजगुरु से भी था। भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु की फांसी के बाद हुई तोड़फोड़ में पुलिस इन्हें पकड़कर ले गई थी। जब इनका संबंध डॉक्टर हेडगेवार से अधिक हुआ तो ये संघ के लिए पूरी तरह समर्पित हो गए। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रारंभ में डॉक्टर हेडगेवार के साथ काम करने वालों में बाबा साहब आप्टे तथा दादाराव परमार्थ प्रमुख थे। 1930 में जब डॉक्टर साहब ने जंगल सत्याग्रह में भाग लिया तो दादाराव भी उनके साथ गए तथा अकोला जेल में रहे।
दादाराव बहुत उग्र स्वभाव के थे। दांत बाहर निकले होने के कारण उनकी सूरत भी कुछ अच्छी नहीं थी, पर उनके भाषण बहुत प्रभावित होते थे। उनकी अंग्रेजी बहुत अच्छी थी। भाषण देते समय वे थोड़ी देर में ही उत्तेजित हो जाते थे और अंग्रेजी बोलने लगते थे। दादाराव को संघ की शाखाएं प्रारंभ करने हेतु मद्रास, केरल, पंजाब आदि कई स्थानों पर भेजा गया। डॉक्टर हेडगेवार के प्रति उनके मन में अटूट श्रद्धा थी। कानपुर में एक बार शाखा पर डॉक्टर जी के जीवन के बारे में उनका भाषण था। इसके बाद उन्हें अगले स्थान पर जाने के लिए रेल पकड़नी थी, पर वे बोलते हुए इतने तल्लीन हो गए कि समय का ध्यान ही नहीं रहा। परिणाम स्वरूप रेल छूट गई। उन्नीस में बरेली के संघ शिक्षा वर्ग में रात्रि कार्यक्रम में डॉक्टर जी के बारे में दादाराव को बोलना था। कार्यक्रम का समय सीमित था, अतः वे एक घंटे बाद बैठ गए, पर उन्हें रात भर नींद नहीं आई। राजू भैया उस समय प्रांत प्रचारक थे। दो बजे उनकी नींद खुली तो देखा दादाराव टहल रहे हैं। पूछने पर वे बोले, तुमने डॉक्टर जी की याद दिला दी। ऐसा लगता है मानो बाँध टूट गया है और अब वह थमने का नाम ही नहीं ले रहा। फिर कभी मुझे रात में इस बारे में बोलने को मत कहना। दादाराव अनुशासन के बारे में बहुत कठोर थे। स्वयं को कितना भी कष्ट हो, पर निर्धारित काम होना ही चाहिए। वे प्रचारकों को भी कभी कभी दंड दे देते थे, पर अंतर्मन में वे बहुत कोमल थे। उन्नीस में सोनीपत संघ शिक्षा वर्ग से लौटकर वे दिल्ली कार्यालय पर आए। वहीं उन्हें तेज बुखार हो गया। इलाज के बावजूद 27 जून उन्नीस को उन्होंने अपना शरीर छोड़ दिया।